नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको Export import से रिलेटेड सारी जानकारी डिटेल में बताता है, समझाता है, इंडिया से कैसे Export करें, इंडिया में कैसे इंपोर्ट करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने हैं, इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी जो है आपको हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाती है। तो इसी के साथ मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को Subscribe करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, आज के वीडियो में बढ़ते हैं आगे, बात कर लेते हैं इंडिया से By Air Export करने के बारे में। कई सारे लोगों के क्वेश्चन होते हैं, सर क्या हम बाई शिप ही Export कर सकते हैं या बाई रोड ही कर सकते हैं, क्या हम By Air Export नहीं कर सकते हैं? कर सकते हैं तो कैसे कर सकते हैं, कहां से किया जा सकता है, चार्जेस किस तरीके से कैलकुलेट होते हैं, इसमें कितनी क्वांटिटी की जा सकती है, तो इन सारी चीजों के बारे में जानकारी जो है आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएगी। तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को आप एंड तक देखें, जिससे आपको समझ में आए कि आप By Air कैसे इंडिया से Export कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, अगर आप By Air Export करने का सोच रहे हैं और आपको समझ में नहीं आ रहा कि ये किस तरीके से किया जा सकता है, तो आप बिल्कुल सही वीडियो पे हैं जिसमें आपको कंप्लीटली जानकारी दे दी जाएगी कि किस तरीके से आप इंडिया से By Air Export कर सकते हैं। दोस्तों, जब भी आप अगर By Air Export करने जा रहे हैं तो पहले आपको अपनी क्वांटिटी को समझना पड़ेगा, क्योंकि क्वांटिटी के ऊपर ये सब कुछ डिपेंड करेगा कि वो By Air जाएगा कि या बाई सी जाएगा। अगर क्वांटिटी आपकी बीस टन, पच्चीस टन, छब्बीस टन या अट्ठाईस टन तक की क्वांटिटी है तो वो बाई शिप ही जाएगा। इससे कम क्वांटिटी आपकी, मैं मानता हूं कि दस टन से कम अगर आपकी क्वांटिटी है, करीब चार पांच टन भी, वो भी आपका By Air तक आप कर सकते हैं। बट दोस्तों, आपको दो ये कंडीशन देखनी पड़ेगी By Air करना कब है। देखिए दोस्तों, अगर आपको आपका मटेरियल बहुत जल्दी पहुंचाना है और आपको चार्जेस का कोई टेंशन नहीं है, क्योंकि By Air जब भी शिपमेंट किया जाता है तो उसमें चार्जेस जो है ज्यादा लगते हैं, और बाई शिप अगर आप शिपमेंट करते हैं तो उसमें चार्जेस कम लगते हैं। अब देखिए, शिपमेंट के दो टाइप होते हैं, एक होता है एफसीएल, एक होता है LCL, full container load, less than container load. तो हाफ कंटेनर का जो लोड होता है वो आप हाफ कंटेनर करके बाई शिप भी भेज सकते हैं, वहां आपको खर्चा कम आएगा। बट हाफ कंटेनर के लोड को अगर आप कंटेनर न करके, मान लीजिए एक दो टन का आपका वेट है, तीन टन है, पांच सौ किलो है, हजार किलो है, छोटी क्वांटिटी, तो आप उसको By Air भी कर सकते हैं। बट By Air जब भी आपका मटेरियल जाएगा तो वो आपके लिए एक्सपेंसिव रहेगा। तो पहले ये बात को समझना जरूरी है कि By Air करना हमारे लिए सस्ता पड़ेगा या बाई शिप करना सस्ता पड़ेगा। तो हमेशा सभी केसेस के अंदर जनरली आपको बाई शिप करना ही सस्ता पड़ता है। बट फिर By Air क्यों किया जा रहा है? क्योंकि दोस्तों बाई शिप के अंदर जो है आपका मटेरियल थोड़ा लेट पहुंचता है, टाइम लगता है, और अगर आपको जल्दी डिलीवरी चाहिए तो By Air आप कर सकते हैं। जैसे कई ऐसे आइटम भी होते हैं जो पेरिशेबल होते हैं, फ्लावर्स वगैरह होते हैं, जिनको सेम डे डिलीवरी करनी होती है या नेक्स्ट डे डिलीवरी करनी होती है, उनके लिए आप By Air का ही जो है यूज करें, बट आपको इसमें कॉस्ट ज्यादा आ जाती है। अब इसको यूज कैसे करना है, किस तरीके से पूरी प्लानिंग करनी है, वो मैं आपको समझाता हूं।
देखिए, जब भी आपके पास एक ऑर्डर आए, मान लीजिए सबसे पहले हम बायर से बातचीत करते हैं, बायर से हमें एक ऑर्डर मिलता है 500 किलो, 1000 किलो का, तो आप जब आपको पता चल जाए कि भाई कितना एवरेज ऑर्डर आपका आ रहा है, और आप जब भी अगर By Air के अगर आपके रेगुलर शिपमेंट होता है तो मेरा तो मानना यह कि आप एक एमओक्यू सेट करके रखें कि मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी तो इतनी होनी चाहिए जिससे आपको बार बार सीएचए के चार्जेस, कस्टम के चार्जेस लेने की जरूरत ना पड़े, और फिर आपको इसमें सी फ्रेट या एयर फ्रेट जो भी आप ले लेंगे उससे आपको जल्दी से बायर को कोटेशन देने में आसानी रहेगी। तो सबसे पहले तो आप अपना एमओक्यू सेट करें। जब आपको पता है कि मेरा एमओक्यू ये है, इसकी पैकेजिंग डिटेल ये रहेगी, तो हमेशा आपको जब आपकी क्वांटिटी पता चल जाए तो उसकी पैकेजिंग के बारे में जरूर नॉलेज होनी चाहिए कि उसको किस किस तरीके के बॉक्सेस में या किस किस तरीके से उसको पैक किया जा सकता है, क्योंकि अगर पैकेजिंग जिस हिसाब से रहेगी उसी हिसाब से आपसे चार्ज किए जाते हैं। क्योंकि By Air के अंदर जो भी चार्जेस आपसे चार्ज किए जाते हैं वो या तो पर सीबीएम बेसिस होते हैं या फिर आपका जो है वेट बेसिस होता है। जो भी ज्यादा रहेगा, जिसमें भी एयरलाइन को या शिपिंग लाइन को फायदा रहेगा, उसी से आपसे चार्ज किया जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आप अपनी क्वांटिटी के बारे में पता करें, क्वांटिटी को सेट करें कि भाई कितनी क्वांटिटी आप कर सकते हैं, एमओक्यू आप डिसाइड करें कि कितना एमओक्यू आप करेंगे और उसके बाद ही आप ऑर्डर लें। जब आपका एक एमओक्यू सेट रहेगा, आपको पैकेजिंग के बारे में पता रहेगा, तो उससे आपको प्राइस देने में बहुत ज़्यादा आसानी रहेगी अपने बायर को। तो आप क्या करें, जैसे ऑर्डर आता है, मान लीजिए थाउजेंड केजीज का ऑर्डर है, तो आप उसकी पैकेजिंग डिसाइड करें कि उसको पैक कैसे करना है। तो हमेशा वही पैकेजिंग फिर आप सभी को ऑफर करना है। एक बार आपको मेहनत लगेगी, एक बार आपको काम करना रहेगा कि किस तरीके से इस प्रोडक्ट की पैकेजिंग की जाएगी। जब आप उस प्रोडक्ट की पैकेजिंग करना सीख जाएंगे, समझ जाएंगे कि किस तरीके से प्रोडक्ट की पैकेजिंग रहेगी, तो उनके बॉक्सेस का लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई आप लेके अपने किसी भी कस्टम एजेंट या फॉरवर्डिंग एजेंट को आपको जो है देना रहता है। मतलब आप जब भी प्राइसिंग लेंगे इसका कस्टम वगैरह में, तो आपको क्या करना रहेगा, एक कस्टम हाउस एजेंट या फिर एक फ्रेट फॉरवर्ड का पता करना रहेगा। आप गूगल से जो है उनको सर्च कर सकते हैं, फ्रेट फॉरवर्डर एजेंट या अहमदाबाद एयर, दिल्ली एयर, तो वहीं से आप काम कर सकते हैं। जनरली जो है जैसे पूरा अगर आप नॉर्थ इंडिया से देखें तो पूरा दिल्ली एयर या अहमदाबाद एयर से काम हो जाता है। साउथ में आप चेन्नई एयर वगैरह से कर सकते हैं, आप हैदराबाद एयर वगैरह यूज कर सकते हैं। तो ऐसे कई सारी जगह है जहां से जो है By Air शिपमेंट हो जाता है। कोलकाता से कोलकाता एयर से भी शिपमेंट हो जाता है। तो आप जब भी By Air शिपमेंट करने जा रहे हैं तो पहले आपको क्वांटिटी पता हो, पैकेजिंग पता हो पूरी पूरी, फिर आप सी एच ए फॉरवर्डर ढूंढेंगे, उनसे कांटेक्ट करके आप अपना पैकेजिंग का साइजेस वगैरह देंगे उनको, कितने बॉक्सेस आप कर रहे हैं वो आपको बताना रहेगा, और वेट कितना जा रहा है ये टोटल ये भी आपको बताना रहेगा। फिर वो चार्जेस कैलकुलेट करेंगे और जो भी ज्यादा रहेगा, उनको लगता है सीबीएम से उनको पैसा ज्यादा बचेगा तो वो आपसे चार्ज करेंगे, उनको लगता है कि केजीज से उनको पैसा ज्यादा बचेगा तो वो आपसे चार्ज करेंगे। वो डिपेंड करेगा इस फॉरवर्डर के ऊपर कि वो किस तरीके से आपसे चार्ज करेगा। तो वो आप नहीं डिसाइड कर सकते कि मेरा सीबीएम से चार्ज कर लो या मेरा केजी से चार्ज कर लो। तो इसमें क्या होगा कि आपका वजन अगर ज्यादा आया तो वजन से चार्ज किया जाएगा, सीबीएम कैलकुलेशन ज्यादा आई, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई को जो मल्टीप्लाई करके सीबीएम कैलकुलेशन निकालते हैं, आप गूगल पे एक फॉर्मूला सेट है ऑलरेडी सीबीएम कैलकुलेशन का, उसमें अपना पूरा बॉक्स का साइजेस डालेंगे, सीबीएम निकल के आ जाएगा। तो उसी हिसाब से आपसे चार्ज किया जाएगा। तो वो हमारे कंट्रोल में नहीं है कि ये जो है हमसे केजी से चार्ज कर ले या सीबीएम से चार्ज कर ले, वो आपको अपने हिसाब से बताएंगे। तो हर बार जो है चार्जेस डिफरेंट डिफरेंट आते हैं। मतलब एल में काम करने का ये थोड़ा सा प्रॉब्लम आता है कि भाई आपको बार बार चार्जेस लेने पड़ते हैं। इसलिए मैं हमेशा कहता हूं कि आप अपना एमओक्यू सेट करके रखें कि भाई मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी इतनी रहेगी। अगर आपने एमओक्यू सेट कर लिया, आपकी पैकेजिंग आपको पता है, तो आपको पता रहेगा कि प्राइसेस आपको पहले भी वही प्राइस मिली थी, अभी भी वही प्राइस मिलनी है। बस सी फ्रेट या एयर फ्रेट जो है थोड़ा सा अप डाउन हो सकता है, तो बस आपको फिर एयर फ्रेट लेना रहेगा। बार बार कस्टम चार्जेस ये वो कुछ पता करने की ज्यादा जरूरत उसमें नहीं रहती है। तो इस तरीके से आप जो है By Air काम कर सकते हैं। तो आप सबसे पहले चार्जेस ले लें, चार्जेस लेने के बाद अपने जो बायर है उसको वो चार्जेस प्रोवाइड कराएं, अपने मार्जिन वगैरह जो भी आपको ऐड करना है वो सब कुछ आप ऐड कर लें। ऐड करने के बाद फिर आप प्राइस देंगे, तब जाके आपको ऑर्डर आता है। जब आपको ऑर्डर आ जाता है, पेमेंट आप एडवांस डला लेते हैं, उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली आपको मटेरियल तैयार करना है, तैयार करके पैकेजिंग करनी है, पैकेजिंग करके मटेरियल डिस्पैच करना है। तो जिस टाइम पे आप मटेरियल को डिस्पैच करेंगे उस टाइम पे आपका बनेगा कमर्शियल इनवॉइस, मतलब एक पक्का बिल। तो जो आपका इनवॉइस बनेगा वो सीधा सीधा आपको अपने सीएचए को या एजेंट को, जिसने भी आपको बुकिंग करा के दिया है एयर की या बाई सी के जो भी आप कर रहे हैं एलसीएल मोड के अंदर, वहां पे आप भेजेंगे। जो अपने जो एजेंट रहेगा एयरपोर्ट पे आप उसको भेजेंगे सीएचए को, और वो आपका जो है कस्टम में शिपिंग बिल फाइल कर देगा। जब आपका शिपिंग बिल फाइल हो जाएगा, आप मटेरियल डिस्पैच कर देते हैं, एयरपोर्ट पे मटेरियल पहुंचता है, उसी टाइम पे आपकी बुकिंग ली जाती है। एयर बुकिंग, एयरवे की बुकिंग जो रहेगी वो आपकी ली जाएगी। जब एयर बुकिंग के अकॉर्डिंगली आपका डिसाइड होगा कि इस फ्लाइट के ऊपर आपको मटेरियल जो है भेजना है, Export करना है। तो आप जब ये डिसाइड कर लेंगे, आपका सीएचए आपको पूरा बताएगा कि किस तरीके से काम करना है, किस तरीके से डिसाइड होगा, तो सीधा सीधा आपके आप जो है फिर मटेरियल को डिस्पैच करेंगे। आपका सीएचए आपके इनवॉइस के भी आप पे आपका शिपिंग बिल फाइल करेगा, मटेरियल को जो है एयरपोर्ट पे मंगा लेगा। एयरपोर्ट पे मंगाने के बाद उसका सारा कस्टम क्लियरेंस वगैरह सब कुछ किया जाएगा, सारी चीजें हो जाएगी और उसको जो भी कनेक्टिंग फ्लाइट रहेगी उस पर लोड कर दिया जाएगा। फिर बाद में आपके पास एयरवे बिल निकल के आ जाएगा। तो इसको बोलते हैं airway BL, bill of lading, airway bill of lading. तो वो बिल ऑफ लेडिंग और बाकी सारे डॉक्यूमेंट फिर आपको बायर को कुरियर करने रहेंगे और बायर जो है उन डॉक्यूमेंट को वहां दिखा के अपना मटेरियल छुड़ा लेगा। तो इस तरीके से दोस्तों ये आपका Export का बिजनेस यहां से कंप्लीट होता है अगर आप By Air करना चाहते हैं तो। आशा करता हूं वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्लीटली Export एंड import तो ज्वाइन कर सकते हैं कनेक्टिंग India Exim Solution के सेवन डेज के ऑनलाइन ट्रेनिंग सेशन को, जिसमें मैं प्रैक्टिकली आपको सिखाता हूं कि India से Export कैसे करें, कैसे बायर ढूंढना है, लाइव बायर फाइंडिंग करके आपको बताया जाता है, मैं किस प्रोडक्ट का Export करता हूं, मैं एडवांस पेमेंट पे काम करता हूं, नहीं करता हूं, ये सब आपको बताया जाता है। हम सिर्फ कोरी बातें नहीं करते हैं कि पेमेंट एडवांस ले लो, एडवांस ले लो। मैं आपको दिखाऊंगा कि मैंने भी एडवांस पेमेंट पे काम किया है और Export के अंदर एडवांस पेमेंट मिलता है दोस्तों। बस आपको एक सही बायर के साथ कनेक्शंस में आना है, कॉन्टेक्ट करना है और आपका जो है काम हो जाएगा। तो आप ऑफलाइन भी ट्रेनिंग सेशन ज्वाइन कर सकते हैं, आप कोटा राजस्थान में आके ऑफलाइन ज्वाइन कर सकते हैं। ट्रेनिंग के बारे में ज्यादा जानकारी के लिए आप हमें स्क्रीन पर दिए नंबर पर कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.